तो दोस्तो मैं उस मुस्तक्बिल का अजीम करीम मेजबान मेरा नाम है सोहिल और मैं अब सभी का तह दिल से इस्टगबाल करता हूँ तो चलिए शिरू करते हैं तो दोस्तो आज हम लोग देखने वाले हैं एक इंडिया के हिस्ट्री से रिलेटेक एक वेरी उपॉर्टेट परसन की हम लोग मजार पे जाने वाले हैं और उस मजार के बारे में थोड़ी से डीटेल जानेंगे और परसनलेटी ने क्या-क्या किया था अपनी जिन्दगी के बारे में वह जानेंगे तो आज मैं हूँ और मेरे साथ नवीत खान है तो आज हम लोग एक्स्प्प्लोर करने के आसते जा रहे है उदर ही तो देखते हैं वीडियो कैसे होती है और वीडियो में बने रहे हैं तो दोस्तों हम लोग आज चुके अभी फर्शो में और मैं आपको बताता हूँ सोड़ी लुआरा वह गूरी जाती हैंchlag तो दोस्तों हम लोग जा रहे हैं अभी डर्ल आ के अदर चलते हैं तो दोस्तों हम लोग आज चुके तोड़ा से एंट्रों मेरा नाम है आमिर शेख और यहां के हम लोग हादीम है एस वेल एस करेटेकर हैं हम लोग यहां पर बहुत हमारी पुरानी पीडी से हम लोग करेंगे करिम में चलता आ रहे हैं और चलिए आपको छोटा सा तूर गाइट देते हैं और अजिब के मजार क तो चलिए आपको हम ठोड़ी से आपके इसके रियल स्ट्य आपको और गजिब के वारे में बठाते हैं या खरीब नवाज या खरीब नवाज तो आचुके आमेर भाई और परवेज भी अंदर हमां को इंफर्मेशन देने के लिए और अब भी हम इंफर्मेशन लेने वाले इन से तो आचुके हम अंदर मजार कच्छा इसके उपर आपको पौदा दिख रहा है यह सबजे का पौदा है इनकी वील थी कि मेरी कबर के ऊपर कोई गुम्मज नहीं बनाना इमारत नहीं बनाना ओपन स्ट्रिक्चर रखना यह 1616 में पैदा हुए थे गुजरात में दाहुद में और 1707 में और अरंगजेब रह्मत लेले के इंतेकाल हुआ एहमन नगर पूने के पास उस साइड में आपको टॉम दिख्राइब यह इनके टीचर है के गुरू है इनका नाम है ख्वाजा जहनुत दिंचिस्ति जो अजमेर में मुविद दिन चिस्ति है उन्हीं फैमिली कहिए और उस साइड में घरिल की उसर साइड में औरंगजेब का बड़ा लड़का है उनका नाम है आज आजब शाहने अपनी इमार की याद में जिए बढ घब बनाई औरंगाबास की तो टोपी कि इस माल relating 후 ृवघ करते हैं। और मद्ट आज सडसी की परतियों नियुसरा शयंस hour और रीकलि में सैल करके लिखुछ पैसा तो ईतों भी है रप्र रीकलों के भूंगत हैं। तो उसी से जो आखरी में के 14 रुपय बारने में उस टैम में बचे थे 14 रुपय बारने उसी से इनकी कबर को बनाया गया और सामने जो है इदर आईए आपको इसको डिस्कुर्शन लिकाते हैं इसका मतलब होता है कि जो रहने वाली जार सिर्फ अल्ला की है सबको एक नेक दि अलंगीर बागे करन का डेट ऑफ बर्ग और जो है और जिसे इन डाइट हो है उसकी तारिक वगरा यह पूरी जो है उनकी वील है यह मार्बल के उपर और जो आपको इस ग्रिल्स वगरा जिख रहे हैं यह जो हैदराबाद के निजाम में 1921 में 1921 में लॉट करजन के कहने लाके लगायते उस टेम पर वाइस राफ इंडिया जो था इंडिया का बिटिसर यह पौधा मजार के उपर आपको पौधा दिख रहा है इस सबजे पौधा इसको इंग्लिश में बोलते है बैसिल जो त्रेम है त्री बोलते है जो फालु देवाद में काम आते है उसका ट् विजिट करते हैं तो आपको यह बोड भी दिखेगा यहां भी पूरी रियल हिस्ट्री लिखी है एस वेले से हाट वह भी हैं पर इंफर्मेशन बताते हैं तो आप जब भी हैं पर विजिट कर गरेगे तो आपको यह जो ट्योंग जैसा हमने ब्रोक बता है वह अशी के अब को रहें तो उनका भी थोड़ा बनता है कि वीडियो में उनकी इंफर्मेशन दी जाए तो यह हमारे खाधिम भाई लोग और अल्हम्दूलदुल्ला इनके सपोर्ट जैसे रहे तो हमारे अच्छा लगे घ्या उसके बाद मुझाब्धेयों नमीत भाई जो मैंशी रह वीडियो में तो यह भी दरगा की खादी में तो बहुत अच्छा लगए हमें कि हमें हमारे लोग की हमको सपोर्ट कर रहे तो हम लोग जान रहे थे और और अरंग जेप की बारे में पूरी इंफर्मेशन तो आप लोगों की वीडियो कैसे लेगे आप मुझे कमेंट करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और एक बात हमेशे दान अखना सोहेंडी